Hello students, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे रैशनल नंबर और irrational number की Multiplication होती है। बेसिकली हमको इसमें देखो 4 प्लस √7, ये दोनों को मिलाकर अगर हम देखें तो ये एक irrational number है 4 प्लस √7, because जो यहाँ पे √7 है ये क्या है, irrational number, और irrational number में अगर कोई रैशनल नंबर हम ऐड भी करते हैं तो वो irrational number बन जाता है। तो इसलिए 4 प्लस √7 क्या है, irrational number, और 3 प्लस √2 इसी तरह से ये भी irrational number है। बट जब हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 क्या है हमारे पास, रैशनल नंबर, तो रैशनल नंबर को हम रैशनल नंबर से ही मल्टीप्लाई करेंगे और रैशनल नंबर को हम irrational number से ही मल्टीप्लाई करेंगे। तो इस तरह से मैंने कुछ स्क्रीन पे क्वेश्चन लिखे हुए हैं, 3 क्वेश्चन हैं ये, जिनको करने से आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे हम मल्टीप्लाई करते हैं इस तरह के क्वेश्चन को। चलो देखते हैं पहले फर्स्ट क्वेश्चन सोल्यूशन। देखो 4 प्लस, तो पहले इसकी फर्स्ट टर्म आप लिख लो 4, और उसके साथ Multiplication में सेकंड ब्रैकेट पूरी लिखनी है 3 प्लस √2, और फिर यहाँ पे लिखना है आपने √7, सो प्लस √7 मल्टीप्लाई में लिखेंगे 3 प्लस √2। अब देखो यहाँ पे हमने इसको मल्टीप्लाई करना है, तो 4 को अगर हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 12। क्या मिलेगा, 12। तो थोड़ा सा इसे मैं सही से लिख देता हूँ, तो ये हो गया हमारे पास 12। और अगर 4 को अगर √2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 यहाँ पे क्या है, रैशनल नंबर, और √2 जो है वो irrational number है, तो ये मल्टीप्लाई नहीं होगा, ये इसको हम ऐसे लिख लेंगे 4 √2, जस्ट Multiplication की फॉर्म में इसको लिख लेना है। इसके बाद सेम प्रोसेस यहाँ पर है, देखो 3 मल्टीप्लाई √7 करेंगे तो ये भी हो जाएगा 3 √7, क्योंकि 3 यहाँ पे रैशनल नंबर है और √7 जो है irrational number है, तो इसको हम लिख नहीं सकते, मतलब मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, जस्ट लिख सकते हैं Multiplication की फॉर्म में। फिर अगर यहाँ पे हम देखें √7 को अगर √2 से करेंगे तो दोनों irrational number हैं, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएंगे। √7 को √2 से करेंगे तो √14 आ जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे हमने ये देखना है कि कोई जैसे irrational number है जो same number of irrational number वाली कोई टर्म हो, तो यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे √2 है, यहाँ पे √7 है, यहाँ √14 है, तो कोई भी ऐसी कोई टर्म नहीं है जिसमें irrational number जो आपको सेम दिखाई देते हैं। तो यही हमारा जो है फाइनल आंसर होगा। तो I hope आपको ये पहला क्वेश्चन अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अब देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपको देखो क्या दिया हुआ है, 3 प्लस √3। तो यहाँ से हम पहले 3 नोट करेंगे और इसके साथ ब्रैकेट में हम ये सेकंड वाली ब्रैकेट पूरी लिख देंगे 5 माइनस √2। फिर यहाँ से देखो इसकी सेकंड टर्म लेनी है √3 और इसके साथ भी हम पूरी ब्रैकेट लिखनी है 5 माइनस √2। अब देखो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे, 3 को अगर 5 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आएगा 15, और अगर इस 3 को -2 से माइनस √2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो -3 √2, और सेम इसी तरह से अगर यहाँ पे √3 को 5 से करेंगे तो 5 √3, इसको इसके साथ कह रहा हूँ, और अगर √3 को माइनस √2 से करेंगे तो देखो यहाँ पे नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो माइनस को अगर प्लस से मल्टीप्लाई करते हैं तो नेगेटिव में आंसर आएगा और ये हो जाएगा -6। अब यहाँ पर भी अगर आप देखोगे तो कोई भी आपको सेम irrational number वाली कोई टर्म दिखाई नहीं दे रही, तो यही आपका फाइनल आंसर होगा, इसमें आगे हम कुछ नहीं कर सकते। अब इसका देखो थर्ड क्वेश्चन जो है, अब थर्ड क्वेश्चन में क्या है, √5 माइनस 2 और √3 माइनस √5। तो इसको हम देखो कैसे करेंगे। पहले मैं यहाँ पे वो क्वेश्चन पूरा लिख देता हूँ, √5 माइनस 2, ये जो थर्ड क्वेश्चन है, और सेकंड ब्रैकेट में है √3 माइनस √5। अब इसको आप एक बार चेक कर लेते हैं, चलो तो चेक करोगे तो देखो √5 माइनस 2 √3 माइनस √5, ये I think ये ठीक है। अब √5 को √3 से मल्टीप्लाई करना है, सेम वही प्रोसेस अप्लाई करेंगे। तो पहले हम इसको लिख लेते हैं √5 मल्टीप्लाई में √3 माइनस √5, उसके बाद हमने लिखना है -2, सेकंड टर्म लेनी है, उसको √3 और माइनस √5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो √5 को अगर √3 से मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा √15, दोनों क्योंकि रैशनल नंबर है तो मल्टीप्लाई कर देना है। और यहाँ पर भी अगर आप देखोगे √5 को अगर √5 से करोगे तो ये बन जाएगा 5 मल्टीप्लाई 5। सिमिलरली यहाँ पे 2 को √3 से करेंगे तो माइनस √3, और -2 को अगर इससे करते हैं तो 2 क्या है यहाँ पे रैशनल नंबर है, बट √5 क्या है irrational number. तो ये मल्टीप्लाई नहीं होंगे, जस्ट मल्टीप्लाई की फॉर्म में लिखेंगे, और माइनस माइनस किया तो प्लस लिख दिया मैंने, देखो यहाँ पे ये आ जाएगा प्लस 2 √5। अब यहाँ पे देखो ये तो √15 ही रहेगा, हाँ यहाँ पे देखो पेयर बन गया, तो इसका स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा 5, तो ये हम सॉल्व कर लेंगे, इसका स्क्वायर रूट आ गया 5। अब ये बचा हमारे पास -2 √3 और ये बच गया 2 √5, तो ये हमारा इसमें फाइनल आंसर है। तो I hope आपको इस तरह के जो क्वेश्चन मैंने 3 क्वेश्चन कराए हैं आपको अच्छी तरह से समझ आए होंगे। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो और आप इस चैनल पे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको इस तरह की अगर जो और वीडियो जो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thanks for watching the video.